नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सभी लोगों के लिए कजरी तीच की कथा लेकर आई हूँ भाद्र मास की किश्न पच्च की तिर्दिया को कजरी तीच का तेवहार मनाया जाता है कजरी तीच के दिन सुहागन इस्त्रिया अपने पती की लंबी उम्र और शुक्षम्रिदी के लिए वरत करती हैं धार्मिक मानिताओं के अनुसार इस वरत से प्रशन होकर मगवान सिव और मापारवती सभी मनोकामनाओं को पूरा करते हैं अगर किसी इस लड़की की शादी में कोई बाधा आ रही हो तो कजरी तीच का वरत करने से सभी बाधाएं दूर होती हैं चलिए अब हम कथा शुरू करते हैं एक साहुकार था उसके साथ बेटे थे उसका सबसे छोटा बेटा अपाहिस था वो रो जाना वैश्या के पास जाता था उसकी पतनी बहुत पती वरता थी वो खुद उसे कंधे पर बेटा के वैश्या के यहां ले जाती थी वे बहुत गरीब थी जिठानियों के पास काम करके अपना गुजारा करती थी छोटी बहु गरीब थी तो उसकी सास ने उसके लिए भी सत्तु का एक छोटा सा पिंडा बनाया शाम को पूजा करके जैसे ही वो सत्तु पासने लगी उसका पती बोला मुझे वैश्या के यहां छोड़ कर आ हर दिन की तरह वा पती को कंधे पर भिठा कर छोड़ने गई लेकिन पती उस दिन बोलना भूल गया कि तुम जाओ तो वा बाहर ही उसका इंतजार करने लगी इतने में वहां जोर सी बारिस होने लगी और बरसाती नदी में पानी बहने लगा कुछ देर के बाद नदी से आवाज आई आवाज को सुनकर छोटी बहु ने नदी की तरफ देखा तो दूद का दोना नदी में तैरता हुआ उसकी तरफ आता दिखाई दिया उसने दोना उठाया और साथ बार उसे पीकर दोने के चार तुकडे किया और चारो दिसाओं में फेक दिया उधर तीज माता की क्रिपा से उस वैश्या ने अपना सारा धन उसके पती को वापस दे कर सदा के लिए महा से चली गई पती सारा धन घर लाकर अपनी पत्नी को आवाँ दी कि दरवाजा खोलो तो उसकी पत्नी ने कहा दरवाजा नहीं खोलूंगे उसकी पती ने कहा अब मैं वापस महा कभी नहीं जाओंगा हम दोनों मिलकर सत्तू पासेंगे लेकिन उसकी पत्नी को विश्वास नहीं हुआ उसने कहा कि आप मुझे वचन दो कि आप वैश्या के पास कभी नहीं जाओगे जब पती ने वचन दिया तब उसने दरवाजा खोला तो देखा उसका पती गहनों और धन माल सहित खड़ा था उसने सारे गहने कपड़े अपनी पत्नी को उंदिया फिर दोनों ने बैठ कर सत्तू पासा जब सुबह वाज जठानी के यहां काम करने नहीं गई तो बच्चे बुलाने आए कि काकी चलो सारा काम पड़ा है उसने कहा अब मुझ पर तीज माता की किरपा है मैं काम करने नहीं आऊंगी बच्चों ने जा कर अपनी मा से बताया कि आज से काकी काम करने नहीं आएंगी वो नए कपडे जेवर पहन कर बैठी है और काका भी घर पर ही है उन पर तीज माता की किरपा हुई है सभी लोग यह सुनकर बहुत ही खुश हुए तीज माता जैसे आप उस छोटी बहु पर प्रशन हुए वैसे सभी पर प्रशन हुए और सभी की मनो कामनाएं पूर्ड करें बोलो बोलो तीज महरानी की जै